आज की वीडियो में हम बिजी में फीचर्स स्टार्ट करने वाले हैं सिंपल जो ट्रांजेक्शन होती हैं वाउचर्स वाइस वो मैंने आपको बताई हैं करनी कि आपको कैसे करनी है कुछ मैंने जीएस्ट के साथ बताई थी तो अभी हम जो भी ट्रांजेक्शन करेंगे उसमें नॉर्मल जीएस्ट हम अप्लाई कर सकते हैं इसलिए मैंने आपको पहले नॉर्मल ट्रांजिक्शन बता दी थी तो अभी हम बीजी में फीचर्स स्टार्ट कर रहे हैं वन बाई वन हम सारे फीचर्स करेंगे और उसके बाद जीएस्टी भी में आपको इन डेटेल साहल चीज़ें बताऊंगे उसमें तो अभी आपको फीचर्स पर जाने के लिए क्या करना होगा यहाँ पर आपको एड्मिनिस्ट्रेशन पर जाना है यहाँ पर आपने आना है कन्फिग्रेशन पर कन्फिग्रेशन पर आप आएंगे एंटर प्रेस करेंगे तो first option आ रहा है आपका features options यहाँ पे आप features पे enter करेंगे यहाँ हम open करते हैं अपने accounts feature तो हम यहाँ accounts पे enter करते हैं accounts में जो हमारा first feature है वो है bill by bill details अगर आप अपने customers के लिए या फिर अपने suppliers के लिए bill by bill details maintain करना चाहते हैं record maintain करके रखना चाहते हैं outstanding details maintain करके रखना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस feature का use करते हैं उसके बाद जब हम इस पे configure करते हैं तो इसमें bill से related बहुत साई चीज़े आती हैं इसमें जब भी आप किसी भी अपने customer को या फिर कोई supplier आपके लिए reference बनाएगा अगर आप credit में goods purchase कर रहे हैं या फिर आप credit में goods sale कर रहे हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर first option दिखाई दे रहे enable grouping of reference अगर आप reference के लिए कोई grouping करना चाहते हैं तो आप इस option को enable कर सकते हैं grouping करना references की यह मैं आपको separate video में बताऊंगी अभी मैं आपको simply bill by bill details का use करना बता रहे हूँ उसके बाद next है enforce full amount allocation to references अगर आप references में full amount चाहते हैं जो भी particular account wise होता है तो वो आप यहाँ पर ले लेते हैं उसके बाद next है show pending references till voucher date only तो यहाँ पर अगर आपको sirof pending references ही दिखाई देने है particular voucher date पर तो आप यहाँ पर उसको enable कर सकते हैं अगर आपको bill reference के साथ narration required है तो आप वो ले सकते हैं अगर सभी account के लिए आपको bill by bill लेना है उसके लिए आप enable कर सकते हैं अगर आप sale purchase में auto references लाना चाहते हैं तो उसके लिए आप इन features को enable कर सकते हैं तो यह सारे जो features हैं वो grouping से related हैं इनको हम separate video में करेंगे अभी के लिए हम इसको as it is save करते हैं bill by bill को enable करके अब उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया हुए मैंने अपने पास एक party बना रखी है एक मैंने supplier बनाया है और एक मैंने customer बनाया है तो यहाँ पर मैं आपको एक बर उनके masters जो हैं वो आपको show करवा देती हूँ यहाँ पर मैंने एक बनाया है alpha computers और alpha computers जो है यह मेरा supplier है तो इसलिए इसको मैंने sundry creditors लिया है GST में इसको register किया है यहाँ पर इसका credit days for sale और purchase दोनों मैंने 30 days दे दिये बट जरूरी नहीं है कि यहाँ पर मैंने अगर इसमें दोनों में days दे दिये तो जरूरी है कि मेरे को alpha computer से sale भी करना पड़ेगा और purchase भी करना पड़ेगा बट अगर आप ऐसे कोई आपका supplier है जिससे आप goods खरीते भी और उनको sale भी करते हैं तो उस case में आप यहाँ पर set कर सकते हैं credit days for sale and purchase तो यहाँ पर हमने एक party बना ली है alpha computers के नाम से और एक हमने बनाई है sign computers के नाम से यह जो party है यह हमारी customer है तो इसलिए मैंने इसको sundry data ले रखा है और इसमें मैंने credit days set किया हुआ है credit days for sale यहाँ पर मैंने 30 days set किया हुआ है okay and उसके बाद आप यहाँ पर कर देते है save उसके बाद हमने कुछ stock item लिया है कुछ मैंने items यहाँ पर create की है जिस पर मैं bill references generate करूँगी तो यहाँ पर मैंने modify किया है modify में आपको दिखा रही हूँ मैंने क्या-क्या items बनाई है एक मैंने computer item बनाई है जिसमें मैंने GST को भी applicable किया हुआ है और यहाँ पर मैंने इसका sales price fix किया हुआ है purchase price भी अगर आप fix करना चाहते है तो आप कर सकते हैं कोई ऐसा issue नहीं है यहाँ पर आप MRP price, purchase price, sales price, minimum sale price ले सकते हैं उसके बाद अभी हम यहाँ पर इसको save करते हैं मैंने ज्यादा कुछ prices में भी fix नहीं किये हैं उसके बाद यहाँ पर laptop पर अगर हम आते हैं तो laptop पर आप देखेंगे laptop पर भी हमने sales price को fix किया हुआ है 25,000 रुपीज and यहाँ पर GST को भी मैंने applicable किया हुए 18% उसके बाद अभाद आप देखेंगे हमने masters बना लिये हमने item क्रेट कर लिये हैं तो उसके बाद मैंने कुछ transaction भी की थी मैंने sale की transaction की है अपने customer के लिए and purchase की transaction की है अपने supplier के साथ तो यहाँ पर मैं आपको transaction जो है वो दिखा देती हूँ purchase में तो यहाँ पर एक बर हम देखते हैं जो अपने transaction की हुई है यह मैंने transaction की हुई है alpha computers के साथ जिसमें मैंने laptop and computers purchase किये हैं मेरी local GST है यह purchase और alpha computers से मैंने purchase किया है तो यहाँ पर मैंने tax को भी apply किया हुआ है जब हम यहाँ पर इसको save करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर reference पूछता है हम okay करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर अपने आप एक reference generate होता है bill by bill adjustment of amount यह amount आपके पास pick होती है automatically यहाँ पर आपको reference मिलता है आप यहाँ पर new reference में generate कर सकते हैं जब भी आप credit में purchase कर रहे हैं याँ फिर आप credit में sale कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं आपको जो आपने days दिया होते हैं जैसे हमने 30 days credit period दिया है तो यहाँ पर due date हमें 1st of May show कर रहे हैं तो ऐसे करके आप यहाँ पर अपना जो adjustment है adjustment के लिए आप references create कर सकते हैं और उसके बाद हमने इसको save किया है उसके बाद as it is मैं आपको एक sales का भी invoice बना के दिखा देते हूं जो मैंने अपने customer के लिए बनाया है sign computers के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने laptop और computer sale की है party को और यहाँ मैंने क्या किया है मैंने references को भी divide किया है कैसे किया है मैंने references को डिवाइड यहाँ पर मैं आपको बताना चाहते हूं कि Coll darf की आपट की लिए different references create कर सकते हैं जैसे कि अभी आप देख सकते हैं मैंने यह values कैसे लिगिया है और amount है 1,25,000 अब मैं चाहते हूं कि मैं new reference में जो create कर रहे हूं वो मैं laptop के लिए अलग से कर दूँ और computer के लिए अलग से कर दूँ क्योंकि जब मिरको party से payment receive होगी तो जरूरी नहीं है कि मेरको पूरी invoice amount exact एकी बारी में receive हो जाए हो सकता है पहले मिरको जो मेरी party है वो सिरफ laptop का पे करे हो और फिर यह पे computer का पे करें तो अगर आप different different references बनाएंगे तो आपके लिए भी easy रहेगा references wise adjust करने में तो यहाँ पे मैंने new reference में Lappy 101 के नाम से बना दिया एक reference जिसमे मैंने 1,25,000 पे 18% एड करके यहाँ पे value जो है 1,47,500 रुपीज लिगती है and as it is 1,60,000 पे भी 18% calculate करके total जो मेरा value बन रहे है 3,36,300 रुपीज जो की मेरी यहाँ पे जो value है उससे match हो रही है यहाँ पे मैं आपको दिखाते हूँ यह दिखे यह value से मेरी match हो रही है तो मैंने यहाँ पे different adjustment के लिए references बना लिए है lapic के लिए and computer के लिए और इसको अभी हम कर देते हैं save ओके तो यहाँ पे save करने के बाद आपने अभी हमने सिरफ एक एक transaction किये sales के और purchase की अब उसके बाद मैं यहाँ पे आपको कुछ reports दिखाना चाहते हूँ आप display में आएंगे display में आने के बाद यहाँ पे अगर आप outstanding analysis देखना चाहते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं amount receivable, amount payable, bill wise एक एक करके detail आप देखना चाहते हैं तो यहाँ साही details आपको दिख जाती है यहाँ पे आप देख सकते हैं sign computers के लिए receivable है amount payable, जितना आपका जो supplier के लिए है, वो आप देखना चाहते हो bill wise summary देखना चाहते हो आप यहाँ पे तो आप यहाँ पे देख सकते हो particular references वाइस देखना चाहते हो जैसे alpha computers का मेरे पार से यहाँ पे show कर रहा है as it is मैं अगर sign computers का देख तो sign computers का show कर देगा अगर आप party wise देखना चाहते है bill wise यहाँ पे statement देखना चाहते है वो देख सकते है bill references number wise देखना चाहते है वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे यह देखे है, हम यहाँ पे देख पा रहे है अभी हमने reference कुछ भी fill नहीं किया अगर मैं reference यहाँ 501 फिल करती हूँ तो यहाँ पे मेरेको reference दिख जाएगा alpha computers का जो मैंने purchase किया था alpha computer से तो आप reference number wise भी search कर सकते हैं उसके बाद अगर आप यहाँ पे अपने जो customers हैं उनके लिए अगर आप reminder डाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप outstanding analysis में आ सकते हैं print, email और sms के अंदर यहाँ पे आपको outstanding analysis पे आना है तो यह साही चीज़े आपको summary जो है reports आपकी साही चीज़े print यहाँ से भी हो जाएंगी तो अगर आप payment reminder देना चाहते हैं अपने customer के लिए तो आप यहाँ पे payment reminder पे क्लिक करते हैं balance only पे तरेंगे तो balance आपको show होगा pending bill show और due bill show और site यहाँ पे आपको show जाएंगी okay तो यहाँ पे आप देखेंगे माल लीचे मैंने alpha computer को तो मैंने payment करना है तो alpha computers तो मैं यहाँ पे नहीं लोंगी जो kindly arrange to clear our payment at the earliest convenience यहाँ पे आपको दिया होगा तो यहाँ आप उसके recording maintain कर सकते हैं okay तो आप इसको print out निकाल सकते हैं directly mail कर सकते हैं as it is अगर आप confirmation करना होगा account confirmation करना होगा तो यहाँ पे आप confirmation of account भी ले सकते हैं अगर आप particular किसी account के लिए करना है माली चे भी को alpha computers को payment करनी है तो मैं इसका इक बार account confirmation करना चाहती हूँ तो यहाँ पर हम इसका format standard ले ले लेते हैं and यहाँ पे preview देखते हैं तो हमारे पास एक format आ जाता है जिसमें हम confirmation of accounts के लिए एक proper बना सकते हैं details okay and इसको sign कर सकते हैं अब आप देखेंगे अगर हम यहां पि receive करते हैं माली किया माली चे मेरे को eupa receive हुआ है receipt मे सब्सक्राशन की है यहां पे payment की सब्सक्राशल्चन करले तो में पेमिंट में रांजिक्शन कर यहां पर이면 जड़ पेमिंट की है मैं यहां पे अलफा computer ले लिया तो इसका जो balance आ रहा है मिरको 7,67,000 रूपीज शो कर रहा है तो यहाँ पर मैं इसकी value फिल कर सकती हूँ 7,67,000 रूपीज यहाँ पर हमने ले लिया है और यहाँ पर इसका adjustment के लिए आ रहा है तो मैं यहाँ पर इसका adjustment लेती हूँ आप देखेंगे जैसी मैं यहाँ पर enter करते हूँ उसका due on show हो रहा था 1st of May को जो due होना था उसका मिरको reference यहाँ पर show करेगा तो यही bill by bill का use है कि आप जब payment और ship करते हैं किसी भी sale या purchase के against तो आप उसमें adjustment कर सकते हैं enter आप प्रेस कर देंगे तो वो जो पिछला आपने purchase किया होगा उसके against ही यह amount वो पिक हो जाएगा आप से cash लीजिए bank लीजिए जो भी आप लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर ले सकते हैं उसके बाद हम इसको कर देते हैं save as it is अगर मैं next sign computers ने जो मेंको total payment करनी थी वो 3,36,300 rupees करनी थी but मैं माली जी यहाँ पर कहते हूं कि मैंने total payment receive किया भी मैंने पूरी payment receive नहीं की मैंने 2 lakh rupees receive किया सिरफ मैंने यहाँ पर आप को एक example दिया कि हमें half payment भी कहीं बर receive हो जाती है तो हमने यहाँ पर 2 lakh rupees ले लिया तो जब मैंने यहाँ पर एंटर किया यहाँ पर जब मैं अमांट फिल करने के बाद एंटर प्रेस करूँगी तो यहाँ पर मेरे पास bill of adjustment की window आ जाएगी और यहाँ पर जब मैं adjustment पर एंटर करूँगी तो आप देखेंगी मेरे पास दो references यहाँ पर शो कर रहे हैं शो कर रहे हैं मेरे को दो references यहाँ पर बट मेरेको 2 lakh rupees receive हुए है total total 3 26,300 rupees होने थे but यहाँ पर मेरेको received two lakh rupees तो अम मैं यहाँ पर references को adjust कर सकते हो जैसे कि मैंने first ले लिया कि जो two lakh rupees है उसमें से पहले तो मेरे computer की payment clear हो जाए 1,88,800 रुपीज और उसके बाद जो मेरी next adjustment हो जाए वो मेरी हो जाए लापी के लिए लापी के लिए मेरे को payment जो receive होना था वो होना था 1,47,500 रुपीज बट उसमें जो भी 2,00 में से बचा है वो 11,200 रुपीज बचा है rest जो amount है वो हमें अभी sign computer से receive करनी है तो हम ऐसे भी कर सकते हैं adjustment जो है वो references वाइस कर सकते हैं अगर हमने different different references बनाए होंगे तो I think आपको समझ आया होगा जो मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहरे हूँ हम different references कैसे ले रहे हैं क्योंकि एक ही invoice की ज़रूरी नहीं है कि हमें one time payment मिल जाए कई बार हमें installment में भी payment मिलती है कई बार हमें partial payment मिल जाती है कुछ cash में मिल जाती है कुछ bank से मिल जाती है तो आप उस case में इसको adjust कर सकते हो अगर आपने different different references बना रखे होंगे different items के लिए तो I think ये feature जो है वो आपके लिए useful रहेगा इसमें मैं और भी in-depth आपको चीजें बताऊंगी कि आपको group references भी कैसे बनाने हैं तो उसको हम आगे करेंगे तब-टक के लिए आप इतना करके देखेगा कोई भी doubt होता है तो प्लीज पूछिए Thank you, thank you so much for watching this video